जैसे कि आप यह देख पा रहे हैं यह जो नौटिफिकेशन है यह नौटिफिकेशन आया है किसकी तरफ से UGC की तरफ से यह नौटिफिकेशन आया है जिसमें प्लियर ही नोटिफिकेशन किया है कि आपको कोई भी यहाँ पे सिटीजन से पगर आपके पर पाकिस्तान की है आप कहने का मतबब यह इंडिया की है और आप पाकिस्तान में रहते हैं वहां आपने study की है तो उसके बाद इंडिया में आपको रोजगार मिलने वाला है और नहीं यहां पर आके आपको कोई भी higher education करने का मौका मिलना वाला है जितनी भी official PDF से मैं आपने telegram group में आपको provide करवांगी वहां से जाके आप देख लीजेगा so complete notification क्या है पर फिर भी मैं आपको यहां पर read करके बता देती हूँ all concerned are advised not to travel to Pakistan for pursuing higher education पहली बात तो अगर आप जाते हैं पाकिस्तान higher education के लिए तो आपको रोजगार नहीं मिलेगा any Indian national over a citizen of India who intend to take admission in any degree college educational institution of Pakistan shall not be eligible for seeking employment or higher studies in India अगर आप वहां से कोई भी higher education लेते हैं वहां से graduation करते हैं और यहां आ जाते हैं क्यूंकि आपके पास अगर आप यहां आ जाते हैं तो आपको स्वागत नहीं किया जाएगा आपको यहां से भगा दिया जाएगा नहीं कोई रोजगार का उफसर मिलेगा और अगर आप वहां से graduation करके आता है यहां सोचते हैं मैं post graduation कर लूँ तो ऐसा भी नहीं होगा आपको यहां से भगा दिया जाएगा post graduation भी आपको यहां नहीं करने दी जाएगी तो यह strict guideline है UGC की तरफ से ठीक है तो आप इसके लिए कितना समर्थन करते हैं क्या यह चीज सही है क्या यह चीज गलत है बाकी इसमें एक और point यहां पर है important point है मैं वो भी last आपको cover कर देती हूँ अगर कोई बंदा ऐसा है कि वो पाकिस्तान से पढ़के आया है चोलो ठीक है तो ओके वहां से पढ़के आया है यहां आके उसे रोजगार का अफसर चाहिए तो उसे क्या करना पड़ेगा उसे जो आपकी home minister है चीक है या फिर बोल सकते हैं आपका जो authority है जो कि इस चीज के लिए clarify करेगा आपकी पूरी जाच की जाएगी और देखिए यहां पर clarifyfence होगा पूरा M HA से आपका clarifyfence होना चाहिए पूरी तरीके से आप यहां पर आके क्या करेंगे कि हाँ आप सारे documents दिखाएंगे आप अपना proof देंगे सारी चीजे देंगे उसके बाद ही आपको admission मिल पाएगा और यह भी chance है मातर 1% जब आप अपने आपको proof कर देंगे तब ठीक है सारी जांचे आपकी होंगी आप अपने आपको proof कर देते हैं तो आपको admission पे मिल जाएगा रोजगार काफसर भी मिल जाएगा तो आप इस बात से कितना सहमत है कितनी सहमत ही रखते हैं उसके लिए comment section में comment करके जरूर बताए देखें किसी धर्म के लिए ये सारे जो notification सारे government की तरफ से तो इसे किसी धर्म से आप प्लीज मत जोड़िएगा विकोज धर्म नहीं है सबसे पहले हम Indian है और हमें जो भी हमारे देश का या फिर हमारा अगर बुरा करने की सोचेगा चया वो Pakistan हो चया वो America हो चया वो Russia हो कोई भी देश हो तो सबसे पहले हमें अपने लिए इस ट्राइन लेना बहुत जरूरी है और आप लोग खुद भी जानते हैं कि जितने हमारे आर्मी के candidates हैं या फिर जो भी है सब पे हमला कहां से होता है पाकिस्तान की साइट से होता है ये आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं कोई जुटला नहीं सकता है तो इसके लिए आप लोग सच्चे दिल से अगर एक इंडियन हैं तो आप इसका कितना समर्थन करते हैं comment section में comment करें वो लोग भी comment ज़रूर करें और अपना मत दे जो लोग इसका समर्थन नहीं करते हैं बाकि ऐसी informatic videos हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी और मैं आपको बता देती हूं B-Pharma, मदलब BSP Pharmacy इसके अलाब आपको कुछ भी आद नहीं रखना है क्योंकि यहां पर आपको वह स्टेडी मटीरियल मिलने वाला है जो आपको पूरे ओनलाइन ओफलाइन किसी भी प्लैट्फोर्म पर चले जाओं मैं गैरंटी देती हूं कि ऐसा आपको मटीरियल कहीं भी नहीं मिलेगा ऐसी चार साल अपनी लाइफ के कवर कर लेंगे कि हां आप क्या है और जो लोग आपके साथ वाले थे वो क्या रहे गए है तो चैनल को सब्सक्राइब तो आपने करी लिया होगा साथी साथ एप्लिकेशन विजिट करो बेटा वहां पे डेमोज हैं बहुत सारा फ्री स्टेडी म सब्सक्राइब वह आप लोगों के लिए ही पेड है इतना सारा कंटेंट उसके अंदर है सारा सीक्वेंस वाइज है सारी चीजे हैं जाके एक बार जरूर विजिट करो बीएस भामेसी आप का नाम है फटा फट जाओ विजिट करो लिंक नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में मिलेंगे देन नेक्स इंफोर्मेटिक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार